Hello everyone. Hello everyone. Good afternoon. Am I audible to each and everyone? Is audibility absolutely fine? We are live now. This is Mohit here and welcome to the Testbook. सभी लोग मुझे देख पा रहे हैं, सुन पा रहे हैं, पर कंफर्मेशन देंगे। Is audibility absolutely fine? जल्दी जल्दी, फास्ट फास्ट। सभी लोग मुझे देख पा रहे हैं, सुन पा रहे हैं गाइस? एक बार बताएंगे जल्दी से। Is audibility absolutely fine? बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। चलिए चलिए तो गाइस जैसा कि आप लोगों को पता है, आज मैं आप लोगों के लिए एक बहुत ही बेहतरीन मॉक टेस्ट लेके आया हूं ऑन एनएचपीसी। क्लियर है? अब आप बोलेंगे सर इस मॉक टेस्ट में आप क्या करवाने वाले है ना, तो यार आज हमारा पहला दिन है, तो मैं आप लोगों को ये बताने की कोशिश करूंगा कि आपके एनएचपीसी के एग्जाम में किस लेवल तक के और किस तरीके के क्वेश्चंस आपके एग्जाम में आ सकते हैं और आएंगे। क्लियर है? ठीक है सर। सर क्या ये क्लास बाकी एग्जाम्स के लिए भी हेल्पफुल रहेगी? बिल्कुल हाँ रहेगी। जितने भी हमारे बाकी एग्जाम्स हैं उनके लिए भी हमारी ये क्लास हेल्पफुल रहेगी, बिल्कुल रहेगी। क्लियर है? Okay sir, fine sir. अब आती है एक दूसरी बात सर, कल हम लोगों ने, नहीं समझ में आ रहा कमलेश भाई, आज बता दूंगा तेरे को कैसे करना है, ठीक है, मैं तेरे को बता दूंगा कैसे करना है, don't worry, ठीक, ओके। तो गाइस कल हम लोगों ने एक बहुत ही बढ़िया स्ट्रेटेजी सेशन रखा था कि एनएचपीसी एग्जाम की आप लोगों को प्रिपरेशन कैसे करनी है। क्लियर है? एनएचपीसी एग्जाम की आप लोगों को प्रिपरेशन कैसे करनी है, इसके लिए हम लोगों ने कल एक बहुत ही बेहतरीन सेशन रखा था। क्लियर? Yes sir. अब उसी सेशन के अकॉर्डिंग आज मैं आप लोगों को यह बताने वाला हूं कि बेसिकली आपका जो एनएचपीसी का एग्जाम है उसके लेवल ऑफ क्वेश्चंस किस तरीके के रहने वाले हैं, उसके लेवल ऑफ क्वेश्चन किस तरीके के रहने वाले हैं, उसके रिगार्डिंग आज हम लोग ये बात करने वाले हैं। क्लियर? चलिए तो एक मस्त थम्स अप कर दो, सेशन को लाइक कर दो, एकदम मस्त मचा देते हैं यार। मस्त थम्स अप करो, मस्त लाइक करो, सेशन को एकदम मचा देंगे। Good afternoon Saurabh, good afternoon Sandeep, <clears throat> बहुत बढ़िया। चलिए गाइस तो फाइनली सेशन को स्टार्ट करते फाइनली सेशन को स्टार्ट करते हैं। तो आज आप लोगों के सामने मैं एसएससी जेई का प्रीवियस ईयर पेपर लेके आया हूं। आप बोलेंगे क्यों बेटा, एसएससी जेई का प्रीवियस ईयर पेपर ही हूबहू उसी लेवल का वैसा ही पेपर आपको आपके एग्जाम में देखने को मिलने वाला है फॉर एनएचपीसी। क्लियर है? तो क्यों ना एसएससी जेई के प्रीवियस ईयर से शुरुआत करते हैं और फिर धीरे धीरे उसी के जैसे क्वेश्चंस करना स्टार्ट करने लगेंगे। क्लियर है? याद रखेंगे।
नहीं होगा राहुल भाई, मैंने कल बेटा मेरे सारे सेशन देखा करो, कल मैंने रात को आठ बजे स्ट्रेटेजी सेशन बनाया है कि पेपर में क्या आएगा, कौन से सब्जेक्ट आएंगे, किस सब्जेक्ट का कितना वेटेज रहेगा, सब कुछ बता दिया पहले ही। क्लियर? उसी के अकॉर्डिंग हम लोग करने वाले हैं। क्लियर? कमलेश बता दूंगा, चिंता मत कर। चलिए तो गाइस आप आप लोगों के सामने आज एक बहुत ही बेहतरीन, है ना, आप लोगों के सामने आज बहुत ही बेहतरीन मैं आप लोगों के लिए पेपर लेके आया हूँ। ठीक है, आप लोगों के लिए बहुत ही बेहतरीन पेपर लेके आया हूँ एस एस सी जे ई का। अब आप बोलेंगे इससे क्या होगा? इससे भाई होगा ये कि आप लोगों को असलियत पता चलेगी। क्लियर है? आप लोगों को असलियत पता चलेगी कि पेपर हमारा किस लेवल का हो सकता है, पेपर हमारा किस लेवल का हो सकता है। तो गाइस जैसा कि आप लोग देख पा रहे हो, which of the following material has, कुछ बच्चों को शायद दिख नहीं रहा होगा ना, I know, चलो मैं थोड़ा सा और जूम कर देता हूं, अब ठीक, अब ठीक। Which of the following material, ठीक है, जैसा कि आप लोग देख पा रहे हो, which of the following material has large number of free electrons in it. Clear है? ये कौन सा मटेरियल है बेटा जिसके अंदर, ये ऑफिशियल पेपर है एस एस सी जे ई का, बिल्कुल ऐसा ही पेपर रहता है और ऐसा ही पेपर आपको एनएचपीसी में भी देखने को मिलेगा। तो आपका डबल फायदा हो रहा है, एक तो हम एस एस सी जे ई का पेपर भी सॉल्व कर रहे हैं और एनएचपीसी के लिए मॉक टेस्ट भी हो गया। ठीक, which of the following material has a largest number of free electron in it. तो बेटा सबसे ज्यादा फ्री इलेक्ट्रॉन कौन से मटेरियल में पाए जाते हैं? तो आपको पता होना चाहिए इंसुलेटर, सेमीकंडक्टर, कंडक्टर, रेजिस्टर। तो definitely answer should be definitely answer should be conductors. Clear है? और जूम करना पड़ेगा, जस्ट अ मिनट गाइस, एक मिनट चेक कर लेता हूं, और जूम की रिक्वायरमेंट होगी और जूम कर लेंगे हम। क्वालिटी सभी लोग पहले तो अपनी हायर क्वालिटी पिक्चर पे लेके आ जाओ, क्वालिटी एकदम हायर क्वालिटी पिक्चर पे लेके आ जाओ। अभी क्लैरिटी है? ठीक, थोड़ा सा और जूम कर दूंगा, कोई दिक्कत नहीं। अभी ठीक है, I think अभी ठीक होगा ना, I think अभी ठीक होगा। सर अभी वेस्ट बंगाल जे ई का बैच लेता हूं तो क्या फायदा होगा? फायदा ही फायदा होगा बेटा, फायदे की तो पूछना ही नहीं है, फायदा ही फायदा होगा। इतना क्यों तुम लोग इतना सोचते क्यों, मेरे को ये समझ में नहीं आता है ना। पढ़ाई के लिए कभी मत सोचा करो जीवन में, जिन चीजों के लिए सोचने की जरूरत पड़े उन्हीं को सोचना है जीवन में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Ampere is the S I unit of, आपका एम्पियर जो है, क्लियर है, एम्पियर जो है वो किसकी एस आई यूनिट है? तो गाइस याद रखना है एम्पियर आपकी किसकी एस आई यूनिट है? करंट की एस आई यूनिट है। Clear? Yes sir. Next question देखते हैं, which one of the following material has lowest resistivity. इनमें से बेटा वो कौन सा मटेरियल है जिसकी रजिस्टिविटी सबसे कम होती है? कौन सा मटेरियल ऐसा है जिसकी रजिस्टिविटी सबसे कम होती है? कौन सा मटेरियल ऐसा है जिसकी रजिस्टिविटी सबसे कम होती है? तो बेटा सबसे कम रजिस्टिविटी वाला मटेरियल हमारे पास एक ही है जिसका सबसे कम रेजिस्टेंस भी हो, रजिस्टिविटी कम हो, मतलब रेजिस्टेंस भी क्या हो, लेस हो, और जिसका रेजिस्टेंस कम हो उसको हम लोग क्या बोलते हैं बेटा? कंडक्टर बोलते हैं। क्लियर है? कंडक्टर बोला जाता है। क्या बोला जाता है? कंडक्टर बोला जाता है। हेलो कुमकुम, उसको कंडक्टर बोला जाता है। ठीक है, ओके सर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे भाई, What will be the value of current through a forty ohm resistor when the potential difference when the potential difference between the two end is twenty volt? एक चालीस ओम के रेजिस्टेंस में कितना करंट होगा अगर उसके बीच का पोटेंशियल डिफरेंस एक सौ बीस सॉरी बीस वोल्ट है तो। तो ये रेजिस्टेंस है यार, हाँ सर ठीक है, ये रेजिस्टेंस है, बता देता हूँ विश्वजीत भाई, बता दूंगा चिंता मत कर। ये रेजिस्टेंस है, हाँ सर, इस रेजिस्टेंस की जो वैल्यू है वो है चालीस ओम्स और इसके टर्मिनल पर जो पोटेंशियल का डिफरेंस है, that potential difference should be equals to one twenty volt. आपको ये बताना है कि इसके अंदर से बेसिकली करंट कितना फ्लो होगा, आपको ये बताना है बेसिकली इसके अंदर से करंट कितना फ्लो होगा। तो the current flowing should be one twenty upon forty, that should be equals to, जल्दी बताएं कितना होगा, I equals to V upon R, sorry one twenty नहीं है ये ट्वेंटी है, V upon R that should be equals to zero point five ohms। तो आप देखो बेटा अभी तक के मैंने चारों क्वेश्चन जो करवाए आप लोगों को बिल्कुल ही सिंपल क्वेश्चन है, क्लियर है सर? मैंने डिप्लोमा इलेक्ट्रॉनिक इंजीनियर से की, उसके लिए क्लास चलती है क्या? नहीं नहीं रविकांत भाई नहीं चलती। यूपीपीसीएल एई का एग्जाम रिया रोज पूछती है कब होगा, रिया एक ही बार बोला है यू अप्रैल में होगा। एनएचपीसी में लेटरल एंट्री एप्लीकेबल और not? Kumkum lateral entry का मतलब जहां तक है मुझे यही पता है कि अगर आपने डिप्लोमा किया हुआ है, आफ्टर that आपने इंजीनियरिंग करी हुई है और इंजीनियरिंग के आपने सेकंड ईयर में एडमिशन लिया, उसी को लेटरल एंट्री बोलते हैं ना। यस राहुल भाई ऐसा ही लेवल होगा। निकुल बोल रहा है इस बार भी ऐसा ही लेवल होगा, तो बेटा इस बार नहीं, एनएचपीसी का पेपर ही दस साल बाद हो रहा है तो लेवल तो यही है। और कोई डाउट और किसी तरीके की दिक्कत किसी को? यस, तो लेटरल एंट्री is allowed, कोई दिक्कत नहीं है। Mostly diploma students lateral entry ही करते हैं। इधर देखेंगे now next question, बेटा कौन सा जेई मुशारिद जावेद, बेटा कौन सा जेई, पहले तो जेई के पहले ये तो लिख कौन सा जेई। जेई का एक पेपर नहीं होता, भारत में बहुत पेपर होते हैं। और लक्ष्मण भाई बोल रहे हैं बीटेक और डिप्लोमा वाले का लेवल क्वेश्चन सेम रहता है। बेटा डिप्लोमा वाला और डिप्लोमा वाली कुछ भी नहीं होता है, बीटेक वाला और बीटेक वाली कुछ भी नहीं होता है। पेपर के लिए मिनिमम एलिजिबिलिटी होती है तो उसके हिसाब से पेपर होता है, मिनिमम एलिजिबिलिटी के हिसाब से पेपर होता है, ध्यान रखें।
क्लियर? यस सुनील बेटा, पीडीएफ मिलेगी, पीडीएफ मिल जाएगी, चिंता मत कर, पीडीएफ मिलेगी तेरे को मेरे टेलीग्राम चैनल पे, चिंता मत कर। चलिए, डिटरमाइन the, guys आप लोगों को बताना है, determine the capacitance in farad in a parallel plate capacitor in air if the air if the area of the parallel plate capacitor is two meter square and the distance between the plates is zero point two zero two meter. N H P C का एग्जाम कितना होगा सर जी? सुनील बेटा एग्जाम कितना नहीं होता, एग्जाम कब होता है बोलते हैं। एक काम करते हैं अपन लोग, एक काम करते हैं, एक घंटे तक केवल ये डिस्कशन कर लेते हैं कौन से पेपर में क्या होगा। बेटा सारे एग्जाम की वीडियोस यूट्यूब पर बना के रखी हुई है मैंने इसी चैनल पे कि कौन से एग्जाम की स्ट्रेटेजी कैसे फॉलो करनी है, सबकी, U P P C L J E, U P P C L A E, U P P S C A E, ठीक है, हर एग्जाम की बना के रखी है। तो इतना बेटा एक बार बताओ, जब सब कुछ क्लास में ही पूछ लोगे तो मेरे को बताओ पढ़ाई कब करोगे, पढ़ाई कब करोगे, पढ़ाई का टाइम तो बता दो, है ना। आप सबको पता है बेटा कि यूट्यूब पर मैं उन टीचरों में से नहीं हूं जो आकर के यहाँ पे आपका टाइम वेस्ट करने की कोशिश करूंगा। अगर एक घंटा आपको पढ़ाना है तो मुझे पता है कि आपको फिफ्टी मिनट्स का कंटेंट डिलीवर करके ही जाना है, अदरवाइज मेरे मन में मुझे खुशी नहीं मिलती, ठीक है। चलिए चलिए, determine the capacitance in farad of a parallel plate capacitor placed in air if the area of the parallel plate capacitor is two meter square and the distance between the plate is zero point zero two meter. Clear है? तो गाइस आप लोगों को पता है C equals to क्या होता है बेटा, एप्सिलॉन A by D, यही होता है। हाँ सर, अब यहाँ पर एप्सिलॉन R की वैल्यू को आप लोगों को वन लेना पड़ेगा। उसके पीछे का रीजन क्या है, because epsilon R होती है रिलेटिव परमिएबिलिटी। क्या होती है? Relative permeability. और एयर के लिए गाइस एप्सिलॉन R की जो वैल्यू होती है आपकी वो ई आर होती है। क्लियर? तो now C equals to epsilon naught आपको पता ही होना चाहिए कितना होता है, एट पॉइंट एट है ना, eight point eight seven into ten to the power of minus twelve. Area कितना गिवन है भाई, टू मीटर स्क्वायर, और डिस्टेंस बिटवीन the plate कितना है, zero point zero two metre, zero point zero two metre. Okay Kamlesh भाई, तो जल्दी से कैपेसिटेंस की वैल्यू बता दे सभी लोग कितनी आएगी। तो बेटा यहां से कैपेसिटेंस की जो वैल्यू निकल के आ जाएगी वो आ जाएगी आपकी एट पॉइंट एट फाइव के आसपास। क्लियर है? एट पॉइंट एट फाइव के आसपास कैपेसिटेंस की वैल्यू निकल के आपकी आ जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, What will be the value of current through resistor when the power dissipated, ठीक है, Lakshmi Dev, not permeability is it, क्या लिखा, it's permittivity, yes permittivity, गलती से निकल गया भाई मुंह से, it's permittivity not permeability. What will be the value of current through a resistor when the power dissipated through the resistor is forty watt and the potential difference and the potential difference is hundred volt? Same यही क्वेश्चन दो बार पूछा गया है अलग अलग वैल्यू के साथ। तो भाई आज आपको वापस से बोला गया है एक रेजिस्टेंस है, हाँ सर, इस रेजिस्टेंस के अंदर आप लोगों को बोला जा रहा है, ठीक है ना, इस रेजिस्टेंस के अंदर बोला जा रहा है कि जो पोटेंशियल डिफरेंस है वो हंड्रेड वोल्ट का है, जो पोटेंशियल डिफरेंस है वो हंड्रेड वोल्ट का है, और पोटेंशियल डिफरेंस हंड्रेड वोल्ट के साथ साथ जो रेजिस्टेंस आपको गिवन है, ठीक है, और ये चालीस वॉट का भी है, आपको बताना है इसके अंदर से कितना करंट फ्लो होगा। तो current should be equal to कितना हो जाएगा भाई, करंट should be equal to हो जाएगा P I square upon R, that is I equals to under root of P upon R। ये क्या कर रहे हो सर, फालतू पागलपंती कर रहे हो। चालीस वॉट है, रेजिस्टेंस है, ठीक है, तो यहां से बेटा करंट डायरेक्टली निकल जाएगा, करंट इक्वल्स टू कितना हो जाएगा फोर्टी what upon hundred, ठीक है, यस सर। सर आपकी पेड क्लास अभी ऑफ है तो सुबह कुछ मिसिंग मिसिंग लगता है मॉर्निंग में, बस अब पांच फरवरी को जल्दी आ जाएं। बिल्कुल बिल्कुल भाई, बिल्कुल प्रभात भाई, don't worry, जल्दी आता हूँ, चिंता मत कर, जल्दी काम निपटा के आता हूँ, चिंता मत कर। What will be the length in m meter, meter के अंदर लेंथ कितनी होगी of a ten ohm wire when the resistivity of wire is zero point one zero point one ohm meter and the diameter is zero point five meter। तो अगर diameter zero point five metre हो जाए, दस ओम का वायर है, रेजिस्टिविटी है पॉइंट वन ओम मीटर, तो बेटा आपसे पूछा गया है लेंथ क्या होगी। तो यार रेजिस्टेंस हमको पता ही है क्या होता है, that is rho L upon A। तो बेटा रेजिस्टेंस कितना होगा टेन, रो कितना होगा, रो रो मतलब रेजिस्टिविटी, रेजिस्टिविटी कितनी होगी जीरो पॉइंट वन, लेंथ आपको निकालनी है, एरिया कितना होगा, एरिया कितना होगा, डायमीटर गिवन है, diameter point five metre given है, तो एरिया कितना हो जाएगा भाई, pi into zero point five का स्क्वायर, नहीं sorry pi into zero point two five का स्क्वायर, ठीक है। अब इसको आपको सॉल्व करके लेंथ निकालनी है, this is the very toughest question, length निकालनी है, बट जब आप इसको कैलकुलेट करोगे, जब आप इसको कैलकुलेट करोगे तो I think calculate करने के बाद आपको यहाँ से लेंथ नाइनटीन पॉइंट सिक्स टू के आसपास आ जाएगी। क्लियर है। ऐसा क्वेश्चन बेटा एग्जाम में आ जाता है जिसमें पाई आ जाता है और कैलकुलेशन थोड़ी सी टफ हो जाती है, तो ऐसे क्वेश्चन को, क्लियर है, ऐसे क्वेश्चन को सर आपका कोई अलग सा टेलीग्राम है? बिल्कुल कमलेश भाई, मेरे टेलीग्राम चैनल का नाम है मोहित का संजय सर टेक्स्ट बुक, जिसमें मेरी फोटो लगी होगी, ठीक है। तो गाइज यहाँ पे मैं आप लोगों को यही बताऊंगा कि पर्टिकुलर कभी कभी ऐसा क्वेश्चन भी आपको एग्जाम में देखने को मिल जाता है जो बेसिकली जो बेसिकली आपके एग्जाम के लिए है ना, जो बेसिकली आपके एग्जाम के लिए तो थोड़ा सा कैलकुलेशन टफ होती है। अब भाई निखिल भाई को समझ में नहीं आया, बेटा डायमीटर पॉइंट फाइव है, रेडियस एरिया निकालने के लिए रेडियस चाहिए होती है पाई आर स्क्वायर, इसलिए point five divided by two कर दिया। क्लियर। चलो और तरीके के क्वेश्चन देखते हैं, और तरीके के क्वेश्चन देखते हैं, ठीक है, और तरीके के क्वेश्चन देखते हैं।
बेटा जैसे कंप्लीट बेटा बाकी लोग बात करते हैं वैसे तू भी बात कर, सोच कैसे बात कर सकते हैं, सोचना पड़ेगा, सोच। चलिए जल्दी बताएंगे बेटा, इस क्वेश्चन को बताएंगे। Determine the determine the total resistance of the circuit given below. Determine the total resistance of the circuit given below. U K P S C J E के लिए बैच फिफ्टीन फेब से स्टार्ट होगा। Determine the total resistance of the circuit given below. जल्दी बताएं, total resistance of the circuit given below. इस एंटायर सर्किट का ये दो बल्ब है बेटा पैरेलल में लगे, एक चालीस what forty volt का, एक बीस what forty volt का है, ठीक है, ओके सर। आपको टोटल रेजिस्टेंस बताना है, आपको टोटल रेजिस्टेंस बताना है, जल्दी जल्दी बताएंगे टोटल रेजिस्टेंस कितना होगा, जल्दी जल्दी। गुड। तो बेटा यहां पर देख सकते हो आप लोग, यहां पर देख सकते हो आप लोग, इसका रेजिस्टेंस कैलकुलेट कर लो, इसका रेजिस्टेंस कैलकुलेट कर लो। इसका रेजिस्टेंस कैसे कैलकुलेट करोगे? पावर इक्वल्स टू होता है we square upon are. तो पहले वाले का पावर वन, पहले वाले का रेजिस्टेंस वन, तो पहले वाले की पावर वन मतलब कितना फोर्टी, पहले वाले की पावर वन मतलब कितना फोर्टी, और उसका वोल्टेज कितना है सर फोर्टी, तो फोर्टी इसका वोल्टेज है और फोर्टी ये है, upon resistance, upon resistance, resistance कितना है भाई इसका आर वन, are one कैसे निकालोगे, यहां से निकल के आ जाएगा। तो आर वन की वैल्यू कितनी निकल के आ गई, आर वन की वैल्यू निकल के आ गई forty ohms. Apart from that guys P two जो पावर है that should be equals to voltage upon R two. तो यहां से गाइस are to हमको निकालना पड़ेगा, are to कितना निकल के आ जाएगा, अगेन फोर्टी का स्क्वायर अपॉन ट्वेंटी, तो यहां से are to की वैल्यू कितनी निकल के आ जाएगी two into forty that is eighty, eighty ohms. तो यहां से are to आ गया हमारा कितना एटी ओम्स। क्लियर है? हाँ भाई मुकेश, एटी ओम्स हो गया। अब एटी ओम्स ये हो गया तो एटी और फोर्टी पैरेलल में कितने हो जाएंगे, ठीक है। आर इक्विवेलेंट आपको निकालना, कुछ बच्चे बोलेंगे ऑप्शन नहीं दिख रहा, क्या करोगे ऑप्शन देख के, है ना, आर इक्विवेलेंट तुमको निकालना है ना, तो आर इक्विवेलेंट कितना हो जाएगा, यहां से तुम लोग निकाल सकते हो इजीली, फोर्टी इंटू एटी पैरेलल में अपॉन फोर्टी इन फोर्टी प्लस एटी, ये निकल के आ जाएगा। तो ये कितना हो जाएगा, एट फोर जा thirty two, thirty two hundred divided by one twenty, ये निकल के आ जाएगा। अब यहां से thirty two divided by one twenty कर लो, कितना होता है यार, ठीक है, कितना आएगा? Twenty six point six six आएगा, बहुत बढ़िया। The correct answer should be twenty six point six six, बहुत बढ़िया। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। सेशन को लाइक करेंगे भाई सभी लोग, सेशन को लाइक करेंगे सभी लोग। चलो ये देखो, अच्छा क्वेश्चन है, what will be the current I, network का क्वेश्चन है ना बेटा, what will be the current I from the given circuit. जल्दी से बताएं इस आई की वैल्यू कितनी होगी, कैलकुलेट करो भाई जल्दी से, इस आई की वैल्यू कितनी होगी यार, जल्दी से कैलकुलेट करेंगे इस आई की वैल्यू कितनी होगी। आपके एग्जाम में लेवल ऑफ क्वेश्चन बिल्कुल ऐसे ही रहने वाले हैं, जल्दी से बताओ इस आई की वैल्यू कितनी होगी, चलिए करेंगे जल्दी करेंगे। तो बेटा यहाँ पे आप देख सकते हो चालीस और पाँच क्या हो जाएंगे आपके पैंतालीस, दस और दस क्या हो जाएंगे बीस। तो बेटा ये दोनों पैरेलल में आ जाएंगे और ये इसके साथ काय में आ जाएगा, सीरीज में आ जाएगा, है ना। तो टोटल रेजिस्टेंस की अगर मैं बात करूं, टोटल रेजिस्टेंस की अगर मैं बात करूं तो मेरा जो टोटल रेजिस्टेंस मुझे देखने को मिल रहा है that is forty और फाइव फोर्टी फाइव, क्लियर। तो फोर्टी फाइव में पैरेलली, फोर्टी फाइव पैरेलली, ठीक है, फोर्टी फाइव पैरेलली आपका ट्वेंटी ओम और प्लस ट्वेंटी ओम यहाँ पे सीरीज में, तो ये फोर्टी फाइव और पैरेलली इतना हो जाएगा, तो टोटल रेजिस्टेंस आ जाएगा आपका forty five into twenty upon forty five plus twenty कितना होता है, ठीक है सिक्सटी फाइव, और ये प्लस एक और ट्वेंटी, <coughs> तो गाइस यहाँ से ट्वेंटी आ गया कॉमन बाहर, और फाइव नाइन जा फोर्टी फाइव एंड फाइव थ्री जा प्लस वन, ये आपका बेटा टोटल रेजिस्टेंस आ गया, ये आ गया आपका टोटल रेजिस्टेंस, ठीक है, क्लियर, टोटल रेजिस्टेंस आ गया। अब नाउ आपको करना क्या है, करंट निकालना था तो वोल्टेज अपॉन रेजिस्टेंस करना पड़ेगा। Now voltage should be equal to what, sixty, sixty divided by this करना पड़ेगा, ठीक है। तो सिक्सटी डिवाइडेड बाय this करने जाओगे, ठीक है ना, तो ये करीब करीब हो जाएगा आपका, है ना, करंट कितना निकल के आ जाएगा करीब करीब आपका, है ना, सिक्सटी डिवाइडेड बाय थ्री करने जाओगे ना तो ये हो जाएगा ऊपर सिक्सटी है तो थ्री, थ्री बाय, है ना, थ्री बाय आपका हो जाएगा थ्री बाय this, है ना, three into thirteen divided by, clear है, divided by nine plus thirteen मतलब ट्वेंटी थ्री। तो गाइस इसको सॉल्व कर लो जरा, कितना आता है thirty nine by twenty three, ये आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा, क्लियर, ठीक है, thirty nine by twenty three correct answer हो जाएगा। Thirty nine by twenty three calculate करो जल्दी से, thirty nine divided by twenty three calculate करो, वन पॉइंट सिक्स नाइन के आसपास आना चाहिए, वन पॉइंट सिक्स नाइन के आसपास आना चाहिए आपका आंसर। एक बार और मैं भी चेक कर लेता हूं जरा, कहीं कुछ गलती तो नहीं करी है।
हाँ यही आएगा भाई, वन पॉइंट सेवन सेवन के आसपास आना चाहिए, वन पॉइंट सेवन सेवन के आसपास आना चाहिए, सही है, सही है, सही। Which of the following statement is correct? जल्दी बताएंगे, अभी थोड़ा सा लेंथी क्वेश्चन है लेकिन आप लोग कर लोगे, कोई दिक्कत नहीं। कौन सा स्टेटमेंट इनमें से करेक्ट है? Which of the following statement is correct? जल्दी बताएंगे कौन सा स्टेटमेंट इनमें से करेक्ट है भाई, कौन सा स्टेटमेंट इनमें से करेक्ट है? Which of the following statement is correct? Kirchhoff's voltage law is applicable only junction in a network. Kirchhoff's current law is applicable to only closed loop in a network. Kirchhoff's, sir आपका इमेज साइज स्मॉल कीजिए ना, मेरा इमेज साइज स्मॉल कर लूं, ठीक है भाई कर लूंगा, अभी तो जरूरत नहीं, जब लगेगी तो कर लूंगा, कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। Kirchhoff's current law is applicable to only junction in a network. Kirchhoff's current law is applicable to only closed loop in a network. Kirchhoff's current law is applicable to only electric circuits. Kirchhoff current law is applicable to only electronic circuits. तो जल्दी बताएंगे किसके लिए applicable है, ठीक है। तो ये आपको पता है कि ये सिर्फ कहाँ applicable होता है बेटा, जंक्शन पे, और कहीं पे ये applicable नहीं होता। ये सिर्फ कहाँ applicable होता है, जंक्शन। नेक्स्ट देखेंगे, On which of the following concept the superposition theorem is based? Superposition theorem आपके किस प्रिंसिपल पे बेस्ड होती है, आपके सामने मैं ऑप्शन दे रहा हूं, ठीक है, ऑप्शन मैं आपके सामने दे रहा हूं, ऑप्शंस मैं आपके सामने देता हूं, don't worry. चलिए, तो सुपरपोजिशन थ्योरम बेटा किस पे बेस्ड होती है जल्दी से बताएंगे। सुपरपोजिशन थ्योरम किस पे बेस्ड होती है जल्दी से बताएंगे, क्लियर है? चलिए क्लियर। तो सुपरपोजिशन थ्योरम आपकी बेस्ड होती है बेटा लीनियरिटी पे, ठीक है, लीनियरिटी पे बेस्ड होती है और होमोजेनिटी पे बेस्ड होती है। ऑप्शन में केवल लीनियरिटी है इसलिए अपन ने लीनियरिटी पुट कर दिया, ठीक है। Okay sir, the internal resistance of a ideal current source. एक internal resistance ideal current source का ये होता है कि जिस भी ब्रांच में अगर कोई करंट सोर्स आपने लगा दिया तो करंट सोर्स ये बोलता है जितनी मेरी वैल्यू है उतने का ही करंट फ्लो होगा, मतलब किसी दूसरे करंट को अलाउ नहीं करता। और अगर दूसरे करंट को ये अलाउ नहीं करता that means what, इसका इंटरनल रेजिस्टेंस कितना है सर, इसका इंटरनल रेजिस्टेंस होता है इनफाइनाइट। कितना होता है बेटा, infinite. Clear? Okay sir, next question देखते हैं। एक ऐसा पॉइंट जहां पे बेटा, एक ऐसा point where two or more branches are connected, एक ऐसा पॉइंट जहां पे एक से ज्यादा ब्रांचेस आपकी कनेक्ट होती हैं, एक ऐसा पॉइंट जहां पे आपकी एक से ज्यादा ब्रांचेस कनेक्ट होती हैं, उसको क्या बोलते हैं प्यार से, उसको बोलते हैं node. Sir measurement and measuring में प्रेशर मैकेनिकल पोर्शन आता है क्या? आता है भाई, कभी कभार आ जाता है, मेजरमेंट ऑफ प्रेशर कभी कभार आ जाता है। इसको क्या बोलते हैं सर, इसको नोड बोलते हैं सर। इसको क्या बोलते हैं, इसको नोड बोलते हैं सर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, determine the value of Norton resistance. Norton resistance की वैल्यू फाइंड आउट करें जल्दी ए और बी के बीच में। नॉर्टन रेजिस्टेंस की वैल्यू फाइंड आउट करें जल्दी से ए और बी के बीच में। तो बेटा ये देखो, ये शॉर्ट हो जाएगा, ये शॉर्ट हो जाएगा, थेवेनिन बोलता चाहे नॉर्टन बोलता, ये क्या हो जाएगा आपका शॉर्ट।
ये शॉर्ट हो गया तो ये दो और दो काय में आ गए पैरेलल में, ये दो और दो काय में आ गए, सॉरी सीरीज में, ये इसके साथ सीरीज होने के साथ इसके साथ काय में आ गए पैरेलल में, तो टू और टू फोर, फोर और फोर टू, और टू और फोर वापस से कितना सर सिक्स ओम्स, वापस से कितना six ohms. Clear? Yes sir, good. चलिए इधर देखेंगे, what will be the value of current, what will be the value of current through the fifty ohm resistor of the given circuit। इस पचास ओम रेजिस्टेंस के द्वारा भाई कितना करंट फ्लो होगा ये आपको फाइंड आउट करना है। इस इस पचास ओम रेजिस्टर के द्वारा कितना करंट फ्लो होगा ये आपको फाइंड आउट करना है, जल्दी बताएंगे, ये आपको फाइंड आउट करना है। इस पचास ओम रजिस्टर के द्वारा कितना करंट फ्लो होगा ये आपको फाइंड आउट करना है, जल्दी बताएंगे, ठीक है। When load on overexcited or underexcited synchronous motor is increased, then the rate of change of its armature current to its power factor is greater than or less than two or less than three. By greater than two. What will be the value of current through the fifty ohm resistor? तो भाई करंट डिवीजन रूल लगा सकते हो आप लोग, सभी के सब करंट डिवीजन रूल लगा सकते हो आप लोग। इसके अंदर मान लो I one, इसके अंदर मान लो आई टू। तो सीधी सी बात है यार, इधर रेजिस्टेंस क्या है दो गुना कम है, तो इधर करंट दो गुना ज्यादा होगा। तो यार यहाँ पे हंड्रेड डिवाइडेड बाय फिफ्टी कर दोगे तो ये टू एम्पियर आ जाएगा, और ये कितना आ जाएगा वन एम्पियर। आपसे कौन सा पूछा था, ये वाला, तो आंसर क्या लगा दोगे आप यहाँ पे two ampere. Two ampere is the correct answer. Next question देखते हैं। Determine the voltage across forty ohm resistor for the given circuit. तो बेटा इस फोर्टी ओम रेजिस्टर के अक्रॉस आपको वोल्टेज निकालना है, जल्दी से फाइंड आउट करेंगे। इस फोर्टी ओम रेजिस्टर के अक्रॉस आपको वोल्टेज फाइंड आउट करना है, तो कैसे फाइंड आउट करोगे जल्दी, लव you Atul भाई। फोर्टी ओम रेजिस्टर के अक्रॉस वोल्टेज फाइंड आउट करना है तो कैसे करोगे, तो बेटा टोटल करंट फाइंड आउट कर लो, इसके अंदर कितना जाएगा, तो टोटल करंट फाइंड आउट करोगे तो कितना हो जाएगा sixty divided by twenty plus ten thirty plus ten forty forty, कितना हो जाएगा एटी, मतलब कितना निकल के आ जाएगा, ये करंट निकल के आ गया कितना थ्री बाय फोर एम्पियर। अब ये थ्री बाय फोर एम्पियर जब ऐसा उड़ते हुए यहाँ जाएगा तो यहाँ हाई पोटेंशियल या लो पोटेंशियल, तो यहाँ पे जो वोल्टेज आ जाएगा वो कितना आ जाएगा I into I into I into R, that is called forty ohms. तो जो वोल्टेज निकल के आ जाएगा ये आ जाएगा तुम्हारा three by four into forty, that should be equal to thirty volt. Thirty volt आ जाएगा भाई, थर्टी वोल्ट, ठीक है, यस सर थर्टी वोल्ट आ जाएगा भाई, कितना आ जाएगा थर्टी वोल्ट आ जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
Next, what will be the value of current through four ohm resistance for the given circuit? इस पर्टिकुलर फोर ओम रेजिस्टेंस के थ्रू एक पर्टिकुलर कितना करंट फ्लो होने वाला है, इस फोर ओम रेजिस्टेंस के थ्रू कितना करंट फ्लो होने वाला है, ये आपको डिसाइड करना है। जल्दी बताएं, what will be the value of current through a four ohm resistance for the given circuit? इस चार ओम रेजिस्टेंस के थ्रू कौन कितना करंट फ्लो होने वाला है, जल्दी बताएं, जल्दी करेंगे। Ananya two thousand seventeen, it is two thousand seventeen paper. जल्दी करेंगे, जल्दी करेंगे भाई, देखेंगे इधर। बेटा एक काम करो, इसके पास आपको क्या बोला निकालने के लिए, वोल्टेज, इसके पास क्या बोला, सॉरी करंट, इसके पास करंट निकालने के लिए बोला है ना। एक काम करो, इसको टर्मिनल ए मान लो, इसको टर्मिनल बी मान लो, और यहां पे लगा दे बेटा थेवेनिन थ्योरम। जब तू यहाँ पे थेवेनिन थ्योरम लगाएगा, क्लियर है, जब तू यहाँ पे थेवेनिन थ्योरम लगाएगा तो बड़ी सिंपल सी लग जाएगी, क्लियर है, बड़ी सिंपल सी लग जाएगी, मत लगा ज्यादा दिमाग। यहाँ पे थेवेनिन थ्योरम लगा, मुझे बता यहाँ पे थेवेनिन थ्योरम लगाएगा तो यहाँ से आर टी एच कितना निकालेगा, आर टी एच जल्दी बता आर टी एच क्या हो जाएगा। आर टी एच जब तू निकालेगा तो देख ये तेरा शॉर्ट हो जाएगा, बोल हाँ या ना, हाँ सर। तो ये छह और तीन काय में आ जाएंगे पैरेलल में, तो सिक्स पैरेलल तीन हो गए, प्लस प्लस, और ये करंट सोर्स ओपन हो जाएगा तो ये छह और तीन पैरेलल में आ गए और ये छह आ गया, ठीक है, तो प्लस कितना हो जाएगा छह, तो बेटा ये कितना हो जाएगा आठ ओम। तो देख थेवेनिन रेजिस्टेंस आठ ओम आ गया। अब थेवेनिन तो जो वोल्टेज निकालना है ना, तो यहाँ पे तू क्या करेगा, ओपन सर्किट, बोल हाँ या ना, हाँ सर, तो ये ये करंट इसमें ही जाएगा, बोल हाँ, तो ट्वेंटी इंटू सिक्स कितना हुआ यहाँ पर, है ना, एक सौ बीस वोल्ट, ठीक है। और ये ट्वेंटी इंटू यहां पर वोल्टेज कितना आएगा, यहां पर वोल्टेज कितना आएगा, वोल्टेज डिवाइड रूल लगा दे, यहां पर कितना आएगा twenty into six divided by three plus six मतलब नाइन, मतलब twenty into six by nine मतलब twenty into twenty into two by three मतलब फोर्टी बाय थ्री। यहां पे कितना आ जाएगा बेटा फोर्टी बाय थ्री वोल्ट, ये आ गया। अब कौन ज्यादा है, इधर ज्यादा है, तो इधर हाई पोटेंशियल इधर लो पोटेंशियल है, तो थेवेनिन वोल्टेज कितना निकल के आ गया तेरा, सब थेवेनिन वोल्टेज निकल के आ रहा है one twenty minus forty by three, this is the Thevenin voltage. खत्म। अब करंट निकालना था तो तुझे देख कुछ भी मत कर, ये मान ले वी टी एच, ये मान ले आर टी एच और ये मान ले तेरा रेजिस्टेंस, ये फोर ओम, बस खत्म। तो बस आ जाएगा ये बारह, है ना, मेरे हिसाब से ये आ जाएगा टेन जो भी है, टेन माइनस है ना, कर सकते हो कर सकते हो, आ जाएगा भाई, जो भी आएगा आ जाएगा, इतना ही आएगा, ठीक है। सिंपल है, वीटी ऐसे ही कर देंगे और कुछ भी नहीं करना, सिंपल ऐसे ही कर देंगे, यस, ठीक है। थर्टीन पॉइंट थ्री थी तो नहीं आएगा मेरे हिसाब से, एट पॉइंट नाइन के आसपास आना चाहिए। कैलकुलेशन आप लोग चेक कर लीजिएगा, मैंने करना तो सिखा दिया है आप लोगों को, कैलकुलेशन चेक कर लेना, कैलकुलेशन चेक कर लेना एक बार, करना तो सिखा दिया, कुछ ज्यादा दिमाग नहीं लगाया अपन ने, है ना। तो इसका एट पॉइंट नाइन के आसपास आंसर आएगा, करके देख लो आप लोग, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Determine the Thevenin equivalent resistance in the given ohm। यहां से निकालना है भाई, थेवेनिन इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस भी निकालना है, वोल्टेज भी निकालना है across terminal A and B। जल्दी कैलकुलेट करेंगे, जल्दी कैलकुलेट करेंगे, रेजिस्टेंस एंड वोल्टेज दोनों फाइंड आउट करना है, रेजिस्टेंस एंड वोल्टेज दोनों फाइंड आउट करना है, जल्दी करेंगे। Good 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 good. ये देखो बेटा, थेवेनिन रेजिस्टेंस अगर तुमको निकालना है, थेवेनिन रेजिस्टेंस अगर तुमको निकालना है तो ये तो देखो शॉर्ट हो गया, बोलो हाँ या ना, ये ओपन हो गया, बोलो हाँ या ना, ये शॉर्ट ये ओपन, ये शॉर्ट ये ओपन, ये शॉर्ट ये ओपन, ठीक है। हाँ सर ये बात भी समझ में आ गई। अब बेटा ये अगर ओपन हो गया तो क्या होगा, ये ओपन हो गया तो देखो क्या होगा, ये टेन है, हाँ सर, और ये टेन है, काय में आ गए दोनों पैरेलल में, मतलब फाइव फाइव और फाइव कितने हो गए टेन, तो ये तो आ गया बेटा आर टी एच आ गया टेन, तेरा आर टी एच कितना आ गया टेन। अब चेक कर लेते हैं क्या आर टी एच टेन वाला कोई एक ही ऑप्शन है या दो है, तो दो ऑप्शन है। चलो दो ऑप्शन है तो हमको कैलकुलेट करना पड़ेगा। कैलकुलेट कैसे करेंगे सर, इसके पास वोल्टेज चाहिए सर, हाँ सर इसके पास कैसे निकालेंगे सर इसके पास वोल्टेज सर, तो एक काम करो सर यहाँ पे नोडल एनालिसिस लगा दो सर, यही ऑप्शन है ना, यहाँ पे क्या लगा दो, नोडल एनालिसिस लगा दो। यहाँ का पोटेंशियल कितना मान लो वी, तो कितना हो जाएगा V minus twenty upon ten plus plus V minus, यहाँ का पोटेंशियल और यहाँ का पोटेंशियल सब सेम ही है ना, V minus इस पॉइंट को मान लो वी ए और इस पॉइंट को मान लो वी बी, तो है ना V minus, yes है ना, तो V minus V A upon ten, V minus V A upon ten और इनकमिंग कितना है भाई फोर, तो यहां से देखो ये कितना निकल के आ गया V V two V, two V minus twenty minus V A equals to what, four ten जा फोर्टी, तो ये हो जाएगा two V minus V A equals to sixty.
ठीक है। अब V और V A दोनों एक ही है, तो V A की वैल्यू आ गई सिक्सटी, हाँ सिक्सटी वोल्ट आ गई, बस खत्म, सिक्सटी वोल्ट आ गई है भाई। तो सिक्सटी आ गया है V A। कुछ गलत हो रहा है क्या, कुछ गलत हो रहा है क्या? ये V A ही है, ये भी V A ही है, तो V A minus twenty upon ten, V minus, हाँ ये भी टेन, ये फोर्टी, ये sixty, two V A minus V A equals to sixty, तो V A sixty आना चाहिए। क्या गलत हो रहा है भाई, क्या गलत हुआ जल्दी बोल, क्या गलत हो रहा है जल्दी बोल, कुछ गलत ही कर रहा हूं मैं। इस पॉइंट का पोटेंशियल और इस पॉइंट का पोटेंशियल भाई सेम होगा ना, क्योंकि यहां से कोई करंट फ्लो नहीं होगा, है ना, यहां से कोई करंट फ्लो नहीं होगा। हाँ सर, तो ये पॉइंट अगर V A है तो ये भी V A है, ये V A है तो ये भी V A ही है ना। हाँ, तो V A minus twenty upon ten, V A minus, अच्छा ये गलती मैंने कर दी, ठीक, V A minus zero upon ten, अब सही है, तो V A V A हो गया टू V A, yes अब हो जाएगा, हो गया भाई, हो गया हो गया हो गया, सही कर दिया मैंने, सही कर दिया, चिंता मत करो, सही कर दिया मैंने। चलो थर्टी वोल्ट आ गया भाई, correct answer is this, this is the correct answer for the above question, clear. चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, इधर देखिए next question, which of the following material does not have which of the following material does not have constant relative permeability। ऐसा कौन सा मटेरियल है बेटा जिसकी रिलेटिव परमिएबिलिटी कांस्टेंट नहीं होती, मतलब वेरी करती रहती है। तो हजार बार बताया बेटा मैंने, अगर आप क्यूरी टेम्परेचर तक किसी भी फेरोमैग्नेटिक मटेरियल को लेके चले जाओगे तो वो क्या बन जाएगा, पैरामैग्नेटिक बन जाएगा। वो क्या बन जाएगा, पैरामैग्नेटिक बन जाएगा। Which one of the following is the reciprocal of magnetic permeability? Magnetic permeability जो आप लोग देखते हो, जिसको आप लोग म्यू बोलते हो, ठीक है, म्यू बोलते हो, तो बेटा वन अपॉन म्यू को क्या बोलते हैं, वन अपॉन म्यू को बोलते हैं रिलक्टिविटी। क्या बोलते हैं, रिलक्टिविटी, याद रखना है ना। वन अपॉन म्यू को क्या बोला जाता है, रिलक्टिविटी, मतलब परमिएबिलिटी का उल्टा कहलाता है क्या, रिलक्टिविटी, याद रखें, ठीक है। Next, the mathematical expression for magnetic permeability is, magnetic permeability का मैथमेटिकल एक्सप्रेशन क्या है? तो बेटा आप सब बच्चे जानते हैं, मैंने पढ़ाता है, पढ़ाया भी है, B equals to होता है म्यू इंटू एच। तो मैग्नेटिक परमिएबिलिटी क्या हो जाएगी सर, मैग्नेटिक परमिएबिलिटी हो जाएगी अपनी B upon H। तो this is called magnetic permeability. बहुत बढ़िया सर, बहुत बढ़िया सर। इसके बाद देखेंगे What will be the magnetic susceptibility of material if the magnetic field strength of the material is twelve hundred ampere per meter and the intensity of magnetization is zero point zero eight four zero point zero eight four ampere per meter? तो भाई ये एम्पियर पर मीटर है, ये एम्पियर पर मीटर है, आपको मैग्नेटिक ससेप्टिबिलिटी बतानी है। तो मैग्नेटिक ससेप्टिबिलिटी का कोई बच्चा फॉर्मूला बता सकता है क्या? एक्स एम का फॉर्मूला कितना होता है, जल्दी बताएंगे, जल्दी बताएंगे। एक्स एम का कोई फॉर्मूला बता सकता है? जल्दी बताएं, एक्स एम का कोई फॉर्मूला बता सकता है? गुड गुड। तो भाई एक्स एम का फॉर्मूला होता है आपका मैग्नेटाइजेशन अपॉन इंटेंसिटी। तो मैग्नेटाइजेशन आपको कितना गिवन है बेटा, जीरो पॉइंट, है ना, मैग्नेटाइजेशन आपको गिवन है बेटा, है ना, जीरो पॉइंट, इन दोनों को कुल मिला के अपने को क्या करना है, डिवाइड करना है, ठीक है, जीरो पॉइंट जीरो एट, ठीक है, zero point zero eight upon twelve hundred, ठीक है, ये आपकी आ जाएगी दिस, ठीक है। चलिए जल्दी बताएं कितना आता है, ये बता दें कितना आता है कैलकुलेट करने के बाद, जो भी आएगा कैलकुलेट करने के बाद अपन लोग देख लेते हैं कितना आएगा, है ना, इतना काय को लोड लेना। हाँ गुड, कुछ बच्चे बोल रहे थे सेवन के आसपास आएगा ना, सही बोल रहे हैं, ठीक है, सही बोल रहे हैं। कुछ बच्चे बोल रहे थे सेवन के आसपास आएगा, yes, the correct answer for the above question is, है ना, the correct answer for the above question is zero point seven into ten to the power minus four. आप कैलकुलेट करेंगे आपको आंसर मिल जाएगा इसका, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, कुछ अच्छा क्वेश्चन उठाता हूं ताकि आपको लगे कि हाँ सर, कुछ अच्छा क्वेश्चन लेता हूं ताकि आपको लगे कि हाँ सर मजा आया सर। मतलब बेटा टेंशन इतनी जीवन में, इतनी जीवन में टेंशन लेके कुछ नहीं मिलेगा, सिर्फ अपनी गलतियों पे सुधार कर और कुछ भी नहीं, वो मैं करवा दूंगा।
चलिए, what will be the question प्यारा है बेटा, है ना, क्वेश्चन प्यारा है, ठीक है। What will be the peak value of current using washing machine at two thirty volt and sixty ampere? Clear? What will be the peak value of the current used by the washing machine rated at two thirty volt, है ना, and sixteen ampere? Peak value of current कितना होगा बेटा वॉशिंग मशीन का, अगर एक वॉशिंग मशीन दो सौ तीस वोल्ट और सोलह एम्पेयर का करंट लेती है तो? जल्दी बताएंगे। तो बेटा एक वॉशिंग मशीन है, जाहिर सी बात है कि वॉशिंग मशीन एसी सप्लाई पे काम कर रही होगी। अगर एसी सप्लाई पे काम कर रही होगी तो जाहिर सी बात है ये जो वोल्टेज दिया होगा वो काय में दिया होगा, आरएमएस में। बोलो हाँ या ना। ये जो करंट होगा ये भी काय में होगा, आरएमएस में। तो मैक्सिमम वैल्यू क्या हो जाएगी बेटा करंट की, है ना, आरएमएस वैल्यू जो करंट की होती है वो होती है maximum value divided by what, root two. तो बेटा यहां से मैक्सिमम वैल्यू कितनी निकल के आ जाएगी, मैक्सिमम वैल्यू निकल के आ जाएगी आरएमएस इंटू रूट टू, ठीक है। तो मैक्सिमम वैल्यू जो निकल के आ जाएगी हमारी that that is equals to sixteen into root two. अब सिक्सटीन इंटू रूट टू करोगे तो ये आपका आ जाएगा twenty two point six two ampere, ठीक है। ज्यादा दिमाग नहीं लगाना। चलो, which of the following wave will have highest R M S value for a equal peak value? सबकी बेटा पीक वैल्यू बराबर है, इसकी पीक वैल्यू है वीएम, सॉटूथ वेव की भी वीएम, स्क्वायर वेव की भी वीएम और ट्रायंगुलर वेव की भी वीएम। आपको बोला जा रहा है सबसे ज्यादा हाईएस्ट आरएमएस वैल्यू किसकी होगी, आरएमएस वैल्यू किसकी होगी सबसे ज्यादा? तो बेटा याद रखना एक स्क्वायर वेव वो वेव होती है, एक स्क्वायर वेव वो वेव होती है, है ना, एक मैं बता देता हूं आप लोगों को, स्क्वायर वेव वो वेव होती है जिसकी एवरेज एंड आरएमएस दोनों सेम होता है, ठीक है। इसीलिए the correct answer should be what, square wave. याद रखना सबसे ज्यादा आरएमएस वैल्यू आपको इसी में देखने को मिलेगी, जितनी एवरेज उतनी आरएमएस, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। What will be the frequency of sinusoidal voltage when the time period is zero point zero five seconds? आपके फ्रीक्वेंसी ऑफ साइनोसॉइडल वोल्टेज क्या होगा अगर time period zero point zero five seconds हो जाए तो? अगर time period zero point zero five seconds हो जाए तो फ्रीक्वेंसी कितनी फ्रीक्वेंसी क्या होगी? तो गाइस फ्रीक्वेंसी होता है वन अपॉन टाइम पीरियड, तो one upon zero point zero five अगर मैं करता हूं तो ये निकल के आता है hundred upon five, that should be equal to twenty hertz, that should be equal to twenty hertz. Clear? Twenty hertz नहीं, ट्वेंटी हर्ट्ज नहीं आएगा, मिली सेकेंड है क्या, मिली सेकेंड है क्या, zero point zero five milli second है ना, तो तो ये बहुत ही ज्यादा आ जाएगा भाई, बहुत ही ज्यादा आ जाएगा, मिली है तो तो बहुत ही ज्यादा आ जाएगा। One upon zero point zero five मतलब हंड्रेड तो ऊपर गया ही गया, साथ में टेन की पावर थ्री भी ऊपर गया, तो ये हो जाएगा ट्वेंटी ट्वेंटी और ये हो जाएगा थाउजेंड, मतलब ये हो जाएगा ट्वेंटी थाउजेंड हर्ट्ज, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं।
सेशन को लाइक करते रहेंगे यार सब लोग यार, कैसे करते हो यार, हैं हैं ऐसे करते हो? टेस्टबुक का मॉक टेस्ट थोड़ी ना बेटा यहाँ कराएंगे, वो तो करने के लिए आपके लिए, उसको थोड़ी ना यहाँ पे करवाएंगे। टेस्टबुक का कोई मॉक टेस्ट तो आपकी प्रैक्टिस की चीज है। चलो, इन अ पैरेलल एल सी सर्किट की अगर हम बात करेंगे, एक पैरेलल एल सी सर्किट की बात करेंगे, what will be the value of current at resonance. Resonance पे करंट की वैल्यू क्या होगी अगर एक पैरेलल एल सी की बात करेंगे तो। एक पैरेलल एल सी सर्किट का एक और नाम होता है, इसको बोलते हैं टैंक सर्किट। एक पैरेलल एल सी का एक और नाम होता है, इसको बोलते हैं टैंक सर्किट। क्या बोलते हैं इसको? Tank circuit. This is called L, this is called C. तो आपको एल और सी का पैरेलल वैल्यू आपको बतानी है ना, parallel L C circuit, what will be the value of current at resonance. तो रेजोनेंस पे करंट कितना होगा? तो बेटा याद रखना, रेजोनेंस पर यहां से जो करंट आएगा, तो रेजोनेंस पे आपको ही पता है X L equal to X C हो जाता है, इस वजह से यहां से जो करंट आएगा रेजोनेंस पे वो कितना जाएगा? जीरो। यस सर, समझ गए sir. Next question, which of the following is not correct about a delta connected system? एक delta connected balance three phase circuit के लिए क्या करेक्ट नहीं है? एक delta connected balanced three phase circuit के लिए क्या करेक्ट नहीं है? Which of the following is not correct about a delta connected balanced three phase circuit? जल्दी जल्दी, क्या करेक्ट नहीं है भाई? दुनिया जानती है एक डेल्टा कनेक्टेड सिस्टम आपका तीन वायर से ज्यादा का नहीं हो सकता। एक डेल्टा कनेक्टेड सिस्टम आपका तीन वायर से ज्यादा का नहीं हो सकता। डेल्टा कनेक्टेड सिस्टम आपका तीन वायर से ज्यादा का नहीं हो सकता। यह it is it is not a four wire system भाई, ये गलत बात है, ये गलत बात है, ये गलत बात है। चलिए इधर बताएंगे, इधर बताएंगे। What is the correct expression for apparent power of a balanced three phase delta connected system? एक balance three phase delta connected system के लिए apparent power कितनी होती है? तो बेटा apparent power बच्चा बच्चा जानता है आज की डेट में। Apparent power को लिखने का तरीका होता है, या तो आप ऐसे लिख लो इसको, या तो आप ऐसे लिख लो इसको root three into V L into I L, this is called apparent power. बोलो हाँ या ना? हाँ सर सही बात है sir, it is called apparent power. तो ये आपकी क्या हो जाएगी? Apparent power हो जाएगी। ये आपकी क्या हो जाएगी? Apparent power हो जाएगी। Clear, okay sir. अब इधर देखेंगे, ये आपका हेज ब्रिज है। तो इस क्वेश्चन को जब भी आपके एग्जाम में आए बेटा तो कोशिश करना, जब भी आपके एग्जाम में इस तरीके का क्वेश्चन आए तो कोशिश करना, आपको बोला जा रहा है calculate the value of quality factor, try करना सबसे लास्ट में, क्योंकि बेटा ये अपने आप में लेंदी है, आपको यहाँ पर ब्रिज को बैलेंस करवाना पड़ेगा और ब्रिज बैलेंस करवाने में आपके पसीने छूट जाएंगे, इक्वेशन निकालना पड़ेगा, कहीं गलती कर सकते हो, इसलिए ऐसे क्वेश्चन को टारगेट करना है आप लोगों को सबसे लास्ट में। क्लियर है? तो मैं आपको ये भी बता रहा हूं कि कौन से क्वेश्चन को आपको अभी टारगेट करना है और कौन से क्वेश्चन को आप लोग एग्जाम में बाद में टारगेट करेंगे, ठीक है। इसको सबसे लास्ट में टारगेट करना है, ठीक है, याद रखें। चलो इस क्वेश्चन को देखते हैं। Which of the following is used to avoid the errors due to creeping in electrodynamometer type energy meter? भाई क्या क्रीपिंग को अवॉइड करने के लिए आपको क्या करना पड़ता है ये आपको बताना है। क्रीपिंग को अवॉइड करने के लिए आपको क्या करना पड़ता है ये आपको बताना है, ठीक है, है ना। क्रीपिंग को क्रीपिंग को अवॉइड करने के लिए मैंने बहुत बार बताया बेटा, disc with large radius, disc with small radius, holes are drilled in the disc, बहुत बढ़िया है, वेरी हैवी डिस्क, तो याद रखना है सभी बच्चों को कि बेटा हम लोग होल्स को ड्रिल करके रखते हैं डायमेट्रिकली अपोजिट, ठीक है, याद रखना है। अब आता है question, in a two watt meter method, in a two watt meter power calculation of a three phase balanced star connected system, what is the power factor of the system? क्या होगा if both the both the both the watt meter show same reading? तो भाई टू वाट मीटर मेथड में अगर दोनों वाट मीटर हमारे सेम रीडिंग शो करेंगे तो जो एंगल निकलेगा power factor angle, that is tan inverse of root three W one minus W two upon W one plus W two. तो भाई ये दोनों क्या हो जाएंगे बराबर बराबर, ये दोनों बराबर बराबर हो जाएंगे तो ये जीरो हो जाएगा। टेन इनवर्स जीरो कितना होता है, जीरो होता है, तो फाइव जीरो हो जाएगा, फाइव जीरो हो जाएगा तो भाई कॉस फाइव की वैल्यू कितनी हो जाएगी, वन हो जाएगी। कॉस फाइव की वैल्यू कितनी हो जाएगी, one, that is called that is called one, cos phi should be one. चलिए इस क्वेश्चन को देखेंगे। Which of the following which of the following is used to measure value of quality factor below ten? तो क्वालिटी फैक्टर बिलो टेन टेन के लिए हम लोग क्या यूज करते हैं, मतलब आपकी क्वालिटी फैक्टर की वैल्यू अगर लेस देन टेन होगी तो आप कौन सा ब्रिज को प्रेफर करोगे, कौन से ब्रिज को आप लोग प्रेफर करना चाहोगे। Quality factor less than ten के लिए आप कौन से ब्रिज को प्रेफर करना चाहोगे, जल्दी से बताएं। तो बेटा लेस देन टेन के लिए हम लोग कौन से ब्रिज को प्रेफर करना चाहेंगे, that is called Anderson bridge, काफी बच्चे लगा रहे हैं, मैक्सवेल्स ब्रिज, मैक्सवेल ब्रिज या फिर हेज ब्रिज। हेज तो लगाना नहीं है, तो आप क्या लगाओगे बेटा यहाँ पे, एंडरसन ब्रिज। याद रखें एंडरसन ब्रिज जो होता है आपकी लो क्यू कॉइल के लिए मेजर किया जाता है।
चलिए, Which one of the following is the most commonly used measurement unit of a typical single phase energy meter? Which of the following is the most commonly used measurement unit for a typical single phase energy meter? तो एक typical single phase energy meter के लिए आपकी जो एनर्जी की यूनिट होती है वो हमेशा काय में रहते हो? किलोवाट आवर में। हमेशा काय में लेते हैं बेटा? किलोवाट आवर में। हमेशा किलोवाट आवर में लेना है, हमेशा किलोवाट आवर में लेना है, ठीक है, हमेशा किलोवाट आवर में ही लेना है। Which of the following is the cause of meter phase error in induction type energy meter? एक इंडक्शन टाइप एनर्जी मीटर में, क्लियर है, एक इंडक्शन टाइप एनर्जी मीटर के अंदर जो मीटर के अंदर फेज एरर की वजह से एरर आती है, जो इंस्ट्रूमेंट में फेज एरर की वजह से एरर आती है, एक एनर्जी टाइप इंडक्शन मीटर में जो इंस्ट्रूमेंट में फेज एरर की वजह से जो एरर आती है उसको अपन लोग क्या बोलते हैं? फेज एरर की वजह से जो एरर आती है उसको क्या बोलते हैं? सब आंसर तो दिख रहा है, हाँ तो बेटा दिखने देना, कोई दिक्कत थोड़ी ना है, दिखने दे, आंसर दिख रहा है तो ठीक है, इसीलिए तो मैं एग्जैक्ट पेपर लेके आया हूं भाई, अब एग्जैक्ट पेपर में इसको रिमूव भी करना पड़ेगा। तो which of the following is the cause of meter phase error in induction type energy meter? Cause of meter phase error in induction type energy meter. तो इंडक्शन टाइप एनर्जी मीटर की अगर हम बात करेंगे तो उसको क्या बोलते हैं? Incorrect leg adjustment of the position, incorrect leg adjustment of the position. ये आप जब एनर्जी मीटर डिटेल में पढ़ोगे ना तो आपको पता चलेगा। Operation of megger is based on the following. Megger का ऑपरेशन किस पे फॉलोइंग बेस्ड है? मेगर का ऑपरेशन किस पे बेस्ड है? कोई डायरेक्टली बिना ऑप्शन देके बता सकता है? कोई डायरेक्टली बिना ऑप्शन देके बता सकता है मेगर का ऑपरेशन किस पे बेस्ड है? कभी गलती से भी बताने की कोशिश मत करना, गलती से भी बताने की कोशिश मत करना। मेगर का ऑपरेशन किस पे बेस्ड है? तो बेटा मेगर का ऑपरेशन बेस्ड है आपका डायनामोमीटर पे नहीं, इलेक्ट्रोस्टैटिक मीटर पे नहीं, मूविंग कॉइल मीटर पे या मूविंग आयरन मीटर पे। तो याद रखना मेगर के अंदर आपकी एक कॉइल होती है जो कि मूविंग कॉइल होती है, उसी वजह से मेगर के अंदर क्या लगती है? कंट्रोलिंग टॉर्क। उसी वजह से मेगर के अंदर क्या लगती है? कंट्रोलिंग टॉर्क, ठीक है। चलो इसके बाद देखेंगे, The speed of the motor exceeds the synchronous speed, this braking is method is called as। फिर से बोलता हूं, मोटर की स्पीड को अगर सिंक्रोनस स्पीड से ज्यादा बढ़ा दिया गया, मोटर की स्पीड को अगर सिंक्रोनस स्पीड से ज्यादा बढ़ा दिया गया, इस ब्रेकिंग मेथड को क्या बोलते हैं? मोटर की स्पीड अगर सिंक्रोनस स्पीड से ज्यादा बढ़ गई तो इसको क्या बोला जाता है? This is called as regenerative braking. क्या बोलते हैं बेटा प्यार से अपन लोग इसको? रीजनरेटिव ब्रेकिंग। प्यार से क्या बोलते हैं? Regenerative braking. प्यार से क्या बोलते हैं? Regenerative braking. Clear है? Okay sir. अब आती है बात एक आइसोलेशन ट्रांसफार्मर के अंदर, एक आइसोलेशन ट्रांसफार्मर के अंदर the isolation transformer has primary to secondary turns ratio of, एक आइसोलेशन ट्रांसफार्मर में primary to secondary turns ratio क्या होता है? तो बेटा हजार बार हम लोग ने पढ़ा है, क्लियर है? क्लियर ले लेंगे कल्पना, don't worry. एक आइसोलेशन ट्रांसफार्मर में हजार बार हमने पढ़ा हुआ है, प्राइमरी और सेकेंडरी के जो टर्न्स रेशियो होते हैं उनके अंदर किसी तरीके का टर्न, उनके जो रेशियो का अनुपात होता है, उनका जो अनुपात होता है टर्न्स का, that is always a one, that is always one, क्योंकि हमको यहाँ पे स्टेप अप और स्टेप डाउन नहीं करवाना है, हमें यहाँ पे स्टेप अप और स्टेप डाउन नहीं करवाना है। ठीक। The input of a transformer square wave then the output will be, बच्चों वाला क्वेश्चन है, अगर इनपुट स्क्वायर वेव होगी तो ईएमएफ इंड्यूस जो होगा बेटा क्या होता है, N d phi by D T. तो अगर आपकी इनपुट स्क्वायर वेव होगी, जरा सुनना, इनपुट आपकी स्क्वायर वेव है, है ना, है ना, इनपुट आपकी स्क्वायर वेव है, तो बेटा इनपुट आपका स्क्वायर वेव है मतलब वोल्टेज आपका स्क्वायर है, तो करंट स्क्वायर है, तो फ्लक्स स्क्वायर है, है ना, ये सब क्या है, स्क्वायर। अब अगर आपको ईएमएफ इंड्यूस करवाना है तो क्या होगा, इस फ्लक्स का, फ्लक्स स्क्वायर वेव, उसका डिफरेंशिएशन करोगे तो स्क्वायर का डिफरेंशिएशन कैसे आएगा, पल्स्ड वेव। तो इंड्यूस्ड ईएमएफ पल्स आएगा तो आउटपुट भी कैसा मिलेगा, पल्स्ड वेव। आउटपुट भी कैसा मिलेगा, पल्स्ड वेव। क्लियर है? याद रखना स्क्वायर का डिफरेंशिएशन इंपल्स होता है, स्क्वायर को जब डिफरेंशिएट करोगे तो इंपल्स मिलेगा। ठीक है, चलिए अब आता है डीसी मशीन का numerical. The current drawn by the two thirty volt D C motor, armature resistance, back E M F. अबे ये क्या क्वेश्चन है, लल्लू क्वेश्चन है। तो याद रखना डीसी मोटर के अंदर V T equals to होता है E B plus I A R A. V T आपका टर्मिनल वोल्टेज है, that is called two thirty volt. Back E M F आपका है two hundred volt. Armature current आपका पता नहीं है, आर्मेचर रेजिस्टेंस आपको जीरो पॉइंट फाइव है। आर्मेचर करंट आपको निकालना है तो आप निकाल दो, यहां से कितना निकल के आ जाएगा, thirty upon zero point five, तो आर्मेचर करंट आ जाएगा thirty upon zero point five, that should be equals to sixty ampere. अब आंसर देखने से थोड़ी आंसर आता है, करने से आता है ना। आंसर देख भी लोगे तो उससे क्या ही फर्क पड़ेगा, तुमको करते भी तो बनना चाहिए, तुमको करते भी तो बनना चाहिए। आंसर तो देख लो, आंसर देखने से क्या होता है, पता भी तो चलना चाहिए कैसे किया। चलिए सेशन को लाइक करेंगे सभी लोग जल्दी। चलिए इधर बताएंगे, the type of D C generator used for arc welding is, हजार बार पढ़ाया बेटा, आर्क वेल्डिंग के लिए कौन सा डीसी जनरेटर प्रेफर करते हैं? आर्क वेल्डिंग के लिए करते हैं हम लोग differentially compounded D C generator. Arc welding के लिए हम लोग करते हैं differentially compounded D C generator. Arc welding के लिए हम लोग करते हैं differential compounded D C generator. Total core loss किसको बोलते हैं? अगेन चिंटू क्वेश्चन, क्लियर है? Again Chintu question, total core loss किसको बोलते हैं? सर टोटल कोर लॉस बोला जाता है eddy current plus hysteresis, या फिर आप बोल सकते हो मैग्नेटिक लॉसेस, बात एक ही है। टोटल कोर लॉस मतलब जो मैग्नेट के अंदर हो रहा है, मतलब बात एक ही, मैग्नेटिक लॉस बोल दो, ठीक है। The magnitude of induced E M F in the primary winding will be dash but opposite to the applied all, ठीक है। कुल मिला के ये बोला जा रहा है प्राथमिक वाइंडिंग में, ठीक है, प्राथमिक वाइंडिंग में प्रेरित ई एम एफ। आज का मेरा जो मॉक टेस्ट है बेटा वो आपको ये रियलाइज करवाने के लिए कि आपका एनएचपीसी का पेपर का लेवल किस तरीके का रहेगा, इससे ये सीखो और इस लेवल की प्रिपरेशन करनी है, ठीक है। तो ये मेरा मॉक टेस्ट का मेन मोटिव था। क्वेश्चन पढ़ो, आपको आंसर काय को देखना है, गजब करते हो यार, खुद ही आंसर देखोगे तो फिर क्या मतलब है। मैं बोल रहा हूं ना क्वेश्चन समझो, मैं बोल रहा हूं उसको सुनो, अपने मन से आंसर दो, फिर ऑप्शन देखो, ठीक है। ऐसा थोड़ी ना है बेटा, ऐसा थोड़ी ना है कि आंसर दिखा रहेगा तेरे को, अरे आंसर तो पता अब क्या बोलूं, ऐसा थोड़ी ना होता है, ठीक है। The magnetic magnitude of induced E M F in the primary winding, है ना, will be क्या होता है भाई, तो आपकी जो प्राइमरी वाइंडिंग होती है ना, याद रखना ये सप्लाई वोल्टेज के ऑलमोस्ट इक्वल होती है। अगर ऐसा नहीं हुआ तो किरचॉफ का वोल्टेज लॉ फेल हो जाता है, बट याद रखना अपोजिट साइन की होती है लेंज लॉ की वजह से, तो ऑलमोस्ट इक्वल होता है, ध्यान रखना, ठीक है सर। ब्लॉक रोटर टेस्ट जो होता है, अगर आपने थ्री फेज इंडक्शन मोटर में दो टेस्ट होते हैं, एक नो लोड टेस्ट होता है, क्लियर है। Please provide question in English, already questions are English and Hindi both. Shrivani, always question are Hindi and English both. Question English में भी है, क्वेश्चन इंग्लिश हिंदी में भी है, ठीक है। Block rotor test is used to find which of the following losses, इनमें से कौन से लॉसेस को, क्लियर है, इनमें से कौन से लॉसेस को block rotor test find out करता है। तो याद रखना बेटा कॉपर लॉसेस या फिर वेरिएबल लॉसेस को या हम लोग ब्लॉक रोटर टेस्ट की मदद से फाइंड आउट करते हैं। ब्लॉक रोटर टेस्ट की मदद से इन वाले लॉसेस को फाइंड आउट करते हैं जिनको बोलते हैं variable losses, clear, variable losses या फिर या फिर कॉपर लॉसेस, वेरिएबल लॉसेस और कॉपर लॉसेस। प्लीज अच्छा लेवल का क्वेश्चन करवाइए बेटा। बिडेन एक बात बताओ, अभी जो क्लास है वो किस चीज के रिगार्डिंग है? कोई बच्चा बता सकता है अभी जो क्लास है वो किस चीज के रिगार्डिंग है? अभी जो क्लास है वो किस चीज के रिगार्डिंग है? What is the motive of this class? The motive of this class is the mock test for your N H P C J E electrical exam, ठीक है। अब N H P C J E का लेवल कैसा होगा ये मुझे पता है, तो जिस तरीके का लेवल होगा उस तरीके की प्रैक्टिस करेंगे। हम उसके ऊपर क्यों करेंगे और हम उसके नीचे क्यों करेंगे, this is the thing only. इसलिए आज मैं आपके सामने एस एस सी जे ई का प्रीवियस ईयर क्वेश्चन लेके आया हूं, क्योंकि मैंने आपको बताया है कि एनएचपीसी का सिलेबस बिल्कुल हूबहू एसएससी जेई का जैसा है और वो पूरी तरीके से उसको कॉपी करने की कोशिश में है। और और मैं आपको ये भी बताता हूं, जो मेरा दिल बोलता है अंदर से, कि कहीं ना कहीं आपको दस से बीस क्वेश्चन एनएचपीसी के अंदर एसएससी जेई के previous year question as it is मिल जाएंगे। इसीलिए आज आपके सामने एसएससी जेई का पेपर लेके आया हूं, ताकि ताकि बेसिकली आप क्या करो, ताकि आप इस लेवल को समझ लो और आपको इस लेवल के थ्रू आपको पता चल जाए कि किस लेवल की चीजें आपको करनी है, ठीक है।
चलिए चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं गाइस। जो मैं सब्जेक्ट आप लोग के लूंगा सब बता दूंगा, बीइंग लवली आपको सब बता दूंगा बेटा, अभी पढ़ लो, क्लास के बाद सब कुछ बताने वाला हूं। क्लास के बाद आप लोग अगर सुनोगे चीजों को तो सब आपको क्लैरिटी आ जाएगी। क्लास के बाद हर चीज बताऊंगा आपको, don't worry don't worry. चलिए इधर देखेंगे, in three phase induction motor the initial inrush of current is produced. एक थ्री फेज इंडक्शन मोटर में इनिशियल इनरश करंट जो होता है वो किसकी वजह से प्रोड्यूस होता है, जल्दी बताएंगे। In a three phase induction motor the initial inrush current is produced large line voltage drop की वजह से, लार्ज फेज वोल्टेज ड्रॉप की वजह से। सीधी सी बात है भाई, है ना, सीधी सी बात है, क्लियर है, है ना, सीधी सी बात है कि जब भी अगर हम लोग स्टार्टिंग में स्टार्टिंग में थ्री फेज इंडक्शन मोटर की बात करते हैं तो आप लोगों को पता है कि स्टार्टिंग करंट जो होता है स्टार्टिंग करंट जो होता है वो हमारा सेवन टू एट टाइम्स जो होता है गाइस फुल लोड करंट के बराबर होता है। सेवन टू एट टाइम्स जो होता है वो किसके बराबर होता है, फुल लोड करंट के बराबर होता है। तो गाइस अगर मेरा starting current seven to eight times full load current के बराबर है तो इसीलिए इंडक्शन मोटर के अंदर स्टार्टिंग में इस करंट को रिड्यूस करने के लिए हमको स्टार्टर लगाना पड़ता है, और अगर इतना ज्यादा ये करंट खींच लेता है तो बहुत ज्यादा वोल्टेज में क्या आता है, डिप आता है, जिसको बोलते हैं large line voltage drop. Clear है? इस लार्ज लाइन वोल्टेज ड्रॉप को आ, ना आने की वजह से, नहीं लाने के लिए हम लोग स्टार्टर्स को भी यूज करते हैं। क्लियर? ओके सर, चलिए इधर देखिए, the starting winding of a single phase motor is placed in. तो भाई सिंगल फेज इंडक्शन मोटर में सिंगल फेज इंडक्शन मोटर में दो तरीके की वाइंडिंग होती है, एक स्टार्टिंग वाइंडिंग होती है और जिसको आप बोलते हो ऑक्सिलरी वाइंडिंग, और एक होती है मेन वाइंडिंग जिसको बोलते हैं रनिंग वाइंडिंग। दोनों ही वाइंडिंग बेटा हम लोग काय पे लगाते हैं, स्टेटर पे लगाते हैं। तो जरूरी नहीं है सिर्फ स्टार्टिंग वाइंडिंग, दोनों ही वाइंडिंग हम लोग काय पे लगाते हैं, स्टेटर के ऊपर लगाते हैं। दोनों ही वाइंडिंग हम लोग किस पे लगाते हैं, स्टेटर के ऊपर फिट करते हैं। दोनों ही वाइंडिंग हम लोग कहां पे लगाते हैं, स्टेटर के ऊपर लगाते हैं। चलिए, the type of single phase induction motor having the highest power factor at full load, जल्दी बताएंगे। The types of, है ना सर, थ्री पॉइंट और four point which one starter? Akshay three point और फोर पॉइंट डीसी मोटर में लगाया जाता है, यहां पे लगाया जाता है डीओएल स्टार्टर, ऑटो ट्रांसफार्मर और star delta starter. The type of single phase induction motor having the highest power factor at full load, वो कौन सी टाइप की इंडक्शन मोटर है? तो सब बच्चा जानते हैं बेटा, that is always a capacitor start type. आप बोलेंगे क्यों? क्योंकि बेटा कैपेसिटर स्टार्ट टाइप में आप रनिंग में कैपेसिटर लगा के रखते हो ताकि आपकी जो टॉर्क है, सॉरी आपका जो पावर फैक्टर है वो क्या मिले आपको, इंप्रूव्ड कंडीशन में मिले।
Shaded pole motor is used for, shaded pole motor को हम लोग काय के लिए यूज करते हैं बेटा? हजार बार बताया, शेडेड पोल मोटर की सबसे बड़ी दिक्कत है कि इसकी स्टार्टिंग टॉर्क बहुत ही कम है, बहुत ही ज्यादा कम होती है इसकी स्टार्टिंग टॉर्क। तो शेडेड शेडेड पोल मोटर के बारे में तो हमेशा यही याद रखना यार कि इसकी स्टार्टिंग टॉर्क क्या है, बहुत ही ज्यादा कम है। इसकी स्टार्टिंग टॉर्क क्या है, बहुत ही ज्यादा कम है। Clear? Yes sir. Which of the following motors can be used for unity power factor? वो कौन सी मोटर है जिसको बेटा हम यूपीएफ पे काम करवाते हैं? That is your Shiraz motor. Shiraz motor आपकी एक ऐसी मोटर होती है जो यूनिटी पावर फैक्टर पे वर्क कर लेती है। एक ऐसी मोटर है बेटा जो यूपीएफ पे काम कर लेती है, उसको अपन लोग क्या बोलते हैं? शिराज मोटर बोलते हैं। एक ऐसी मोटर जो यूपीएफ पे काम कर सकती है उसको हम लोग शिराज मोटर बोलते हैं। क्या बोलते हैं? शिराज मोटर बोलते हैं। चल इधर देखेंगे, शाम का आपका पांच बजे वाला सेशन जो है वो एज it is रहेगा बेटा, है ना। पांच बजे वाला जो सेशन रहता है वो एज it is रहेगा, और डेली अभी एक बजे वाला भी क्वेश्चन प्रैक्टिस के फॉर्म में एनएचपीसी के लिए स्टार्ट हो जाएगा, जो कि आपके लिए दोनों ही सेशन इंपॉर्टेंट है, ठीक है। चलिए, the dummy coil of a D C machine is used to, damper winding नहीं बोला है, डमी कॉइल बोला है। याद रखना बेटा, डमी कॉइल हर हर मशीन के अंदर या हर मोटर के अंदर हम बेसिकली काई के लिए यूज करते हैं, ठीक है, काई के लिए यूज करते हैं, मैकेनिकल बैलेंस के लिए। काई के लिए यूज करते हैं, मैकेनिकल बैलेंस के लिए हम लोग डमी कॉइल्स को प्रेफर करते हैं। डमी कॉइल्स को हम लोग मैकेनिकल बैलेंस के लिए प्रेफर करते हैं, ठीक है, याद रखना। When a D C series motor is connected to A C supply, जब भी बेटा मैं एक डीसी सीरीज मोटर को एसी सप्लाई से कनेक्ट करूंगा तो power factor will low because of what? जब भी हम कोई डीसी सीरीज मोटर को एसी सप्लाई से कनेक्ट करेंगे तो पावर फैक्टर लो होगा। क्यों भाई बताओ क्यों? क्योंकि आपका जो मशीन के अंदर आपकी जो वाइंडिंग है बेटा उसके अंदर एक इंडक्टेंस डेवलप हो जाएगा। लेकिन अगर आप डीसी सप्लाई रखते हो तो फ्रीक्वेंसी जीरो होती है, तो ओवरऑल इंडक्टिव इफेक्ट क्या होता है, जीरो होता है। लेकिन जब आप एसी सप्लाई लगा दोगे तो इंडक्टेंस आ जाएगा, इंडक्टेंस आ जाएगा तो यही तो दिक्कत क्रिएट कर देगा, यही आपका पावर फैक्टर क्या कर देगा, लो कर देगा। यही आपका पावर फैक्टर क्या कर देगा, लो कर देगा, ठीक है। अब आती है बात speed of a D C shunt motor. एक डीसी शंट मोटर की स्पीड को अगर मुझे, है ना, एक डीसी शंट मोटर है उसकी स्पीड को मुझे more than full load speed ले जाना है, तो ये कैसे लेके जाऊं, मतलब एक लिमिट से ज्यादा लेके जाना है। एक लिमिट से ज्यादा अगर आपको स्पीड को लेके जाना है तो बेटा आपको पता ही है बैक ईएमएफ जो होता है वो होता है के फाई ओमेगा, मतलब जो आपका फाई है वो इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू ओमेगा है, omega is inversely proportional to phi है। तो अगर फ्लक्स को आप कम कर दो, अगर फ्लक्स को आप कम कर दो तो आपका जो ओमेगा है वो बढ़ जाएगा, और अगर ओमेगा आपका बढ़ गया that means what, speed बढ़ गई, स्पीड बढ़ गई है ना। तो यही तो आपसे पूछा था, तो फ्लक्स क्या करना पड़ेगा, कम, तो reduce the field current, reduce the field current, clear है। रिड्यूस कर सकते हो आप किसको, फील्ड करंट को। तो भाई आज हमने कुछ sixty seven sixty eight something question को देखने की कोशिश करी, ठीक है।
तो ये एक लेवल है बेटा आपके पेपर का। तो आप लोग देख रहे हो कहीं ना कहीं मशीन, कहीं ना कहीं पावर सिस्टम, कहीं ना कहीं मेजरमेंट, कहीं ना कहीं नेटवर्क, ये मेजॉरिटी पोर्शन है जो मैंने आपको कल बताया भी था। इलेक्ट्रॉनिक्स के पांच सात क्वेश्चन, ठीक है, यूटिलाइजेशन के दो तीन क्वेश्चन, दो चार क्वेश्चन, एस्टिमेशन कॉस्टिंग के दो तीन, बाकी पूरा आपका बेटा मशीन, पावर सिस्टम, मेजरमेंट और नेटवर्क ही पेपर के अंदर आपको भरा हुआ मिलेगा। क्लियर है, यही पूरा का पूरा आपको भरा हुआ मिलेगा। बिल्कुल इसी तरीके का लेवल रहेगा। कुछ क्वेश्चन ऐसे रहेंगे जो डायरेक्टली आपको देख के बाद में करने के लिए छोड़ने पड़ेंगे क्योंकि थोड़े से लेंथी होंगे, ठीक है। पाई वगैरह की कैलकुलेशन आती है, ठीक है। तो मैं यही बोलूंगा आपको यहाँ पर कि अपना स्कोर बहुत अच्छा कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। क्लियर, पीडीएफ आपको टेलीग्राम पे मिल जाएगी भाई। Yes, graduation is not allowed. हर चीज में रोने लगते हैं, ग्रेजुएशन is not allowed. अबे जिसमें अलाउड है उसमें करो ना, उसमें क्यों नहीं करते हो? सब में अलाउड चाहिए क्या? नहीं है तो नहीं है अलाउड, अब क्या करें? नहीं है तो नहीं है ना, क्या करें भैया, अब क्या करें बताओ? तो रोने क्यों लग जाते हो यार? चलिए, तो guys this is my Telegram channel, ठीक है, this is my Telegram channel, you have to join it, ठीक है। आप लोगों को ये ज्वाइन कर लेना चाहिए अभी के अभी। और एक सेकंड गाइस, हाँ एक सेकंड, हाँ एक सेकंड यार, हाँ भाई एक एडवाइस चाहिए, एक एडवाइस लो। चलो सर, वीडियो स्टार्टिंग में बहुत टाइम वेस्ट होता है सर, किस तरीके से बेटा एस मोटिवेशनल व्लॉग्स, किस तरीके से टाइम वेस्ट होता है, किस तरीके से टाइम वेस्ट होता है? शुभम भाई मैकेनिकल क्लास भी हो जाएगा कुछ दिन के अंदर चालू, don't don't worry. बिटन के जीजा मैं आपको बताता हूँ बेटा नॉन टेक्निकल कैसे प्रिपेयर करना, don't worry बताता हूँ। तो बेटा एस मोटिवेशनल व्लॉग्स मैं आपको यही बोलूंगा कि बेटा कुछ चीजें मुझे बताने की होती हैं, ठीक है, फॉर स्टूडेंट्स जो नए नए बच्चे जुड़ते हैं तो उनको वो चीज पता होनी चाहिए, because there are so many students of continuously they don't know how to enroll in test series and how to enroll in the course, how to join the Telegram channel, how to message on the Telegram channel. तो बेटा ऐसे बच्चों को कब बताई जाए ये चीजें, ठीक है। तो इसलिए ये सारी चीजें तो बताना बहुत इंपॉर्टेंट होती है, और जितने अच्छे से बताऊंगा शायद उतने अच्छे से वो इस चीज को कोप अप कर पाएंगे। चलिए, तो guys this is my Telegram channel. Clear, क्या हो गया यार आज, कुछ दिक्कत हो रही है क्या? नहीं नहीं सही है, कुछ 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 हो रहा है भाई, आज कुछ हो रहा है।
चलिए चलिए ठीक है, तो आज के लिए इतना काफी है यार, पता नहीं कुछ इशू आ रहा है, है ना, आज के लिए इतना काफी है, है ना, ठीक है। तो अपन लोग मिलते हैं फिर नेक्स्ट सेशन के अंदर इसी तरीके से। गाइस मेरे टेलीग्राम चैनल का नाम है Mohit Kasanya sir Testbook, M O H I T space K A S A N Y A space S I R Testbook. Sir S S C J E के लिए बेस्ट बुक बता दो सर फॉर इलेक्ट्रिकल। कोई बेस्ट बुक नहीं कल्पना, आप आराम से ले सकते हो, है ना, कोई बेस्ट बुक के बारे में मैं कुछ नहीं बोलूंगा, आप प्रीवियस ईयर के पेपर ले लो, इंटरनेट पे मिल जाएंगे, क्लियर है। चलिए तो गाइज अपन लोग मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में again. So thank you very much again, bye bye, take care and love you all, ठीक है। और नॉन टेक्निकल की प्रिपरेशन की स्ट्रेटेजी कैसे बिडेन बेटा, कल मैंने एक सेशन बनाया था, आप उसको देखो जाकर के, उसमें मैंने बताया कि नॉन टेक्निकल आपको कैसे प्रिपेयर करना है। उस सेशन को देख लो, आपको पता चल जाएगा कि नॉन टेक्निकल कैसे प्रिपेयर करना है। एक बार उस सेशन को जाकर देख लो जो कल मैंने बताया था, ठीक है। चलिए, so thank you very much again, bye bye.